अंग्रेज़ी दवाइयों के माध्यम से जो डॉक्टर सेक्स प्रॉब्लम का निवारण आपको देता है ना, वो बात करता है वाइग्रा वाइग्रा वाइग्रा। वाइग्रा के बारे में तो साहब गाने भी बन गए, आपने सुना होगा माधुरी का वो गाना कि यूपी से लेकर दिल्ली वायग्रा, मेरा घाघरा मेरा घाघरा मेरा घाघरा। गाने भी बन चुके हैं बॉलीवुड में। लेकिन जब हम बात करते हैं आयुर्वेदाचार्य की या आयुर्वेदिक डॉक्टर की, तो वो एक ही चीज़ की बात करता है, वो है शिलाजीत। शिलाजीत रियली बहुत इफ़ेक्टिव है। आपकी सेक्स लाइफ अगर यहाँ है, अगर आप रेगुलरली शिलाजीत का प्रयोग करते हैं सही तरीके से और सही मात्रा में और सही सोर्स से खरीदा हुआ, सबसे इम्पॉर्टेंट बात यही है कि शुद्ध शिलाजीत अगर आपको मिल जाता है ना, तो आपकी सेक्स लाइफ अगर यहाँ है तो यहाँ आ जाएगी, यहाँ चली जाएगी। मैं आपसे वादा करता हूँ। ये जानना बहुत मुश्किल हो जाता है कि यार ये जो शिलाजीत है क्या सही में ये शुद्ध है कि नहीं है, किसमें कोई मिलावट तो नहीं है। कंपनीज पे मत जाना, नहीं भाई नहीं, कंपनीज पे मत जाना। हो सकता है कि बहुत बड़ी नामचीन कंपनी हो, लेकिन कुछ केमिकल्स मिलाकर वो आपको दे रही हो, शुद्ध शिलाजीत आपके पास नहीं पहुंच रहा हो, कंपनीज पे बिल्कुल मत जाना। लेकिन अगर आपको शुद्ध शिलाजीत चाहिए तो जो स्टेट मेरे माइंड में आता है वो उत्तराखंड। अगर बद्रीनाथ आपका जाना होता है या जोशीमठ या उस साइड ऋषिकेश से ऊपर कहीं भी जाते हैं, तो वहाँ के लोगों के पास जो लोकल दुकानें हैं, वो जो शिलाजीत आपको मिलेगा ना, वो एकदम शुद्ध होता है। मैंने खुद खरीदा है, मैंने प्रयोग किया है, मैंने अपने फ्रेंड्स को दिया है, मेरे जो मिलने जुलने वाले लोग हैं जो काउंसलिंग के लिए आते हैं मेरे पास, मैंने उनको दिया है और मेरी मानिएगा उनको बहुत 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 फ़ायदा हुआ है। इसलिए एक बात तो ये है कि शिलाजीत जो आपको लेना है वो लेना तो उसी जगह का ही है, मतलब कि उत्तराखंड या हिमाचल प्रदेश, पहाड़ों में ही मिलता है ना ये। इसलिए आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टेस्ट बताऊंगा, नहीं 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 केमिस्ट्री वाले टेस्ट नहीं है, बिल्कुल साधारण टेस्ट हैं जो आप अपने रसोई खाने में, जो आपका किचन है वहाँ पर आसानी से कर पाएंगे। और कुछ चाहिए भी नहीं ज़्यादा, थोड़ा बहुत चाहिए कुछ मटेरियल, लेकिन वो टेस्ट करके आप पता लगा पाएंगे खुद ही कि ये जो शिलाजीत आप ले रहे हैं ये शुद्ध है कि नहीं है। जी हाँ, आप पता लगा पाएंगे। तो I am sure आपको इंटरेस्ट है इस विषय में, और इंटरेस्ट है तो आपको एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है।
यार मामला बड़ा ही गंभीर है, शिलाजीत की हम बात कर रहे हैं, लेकिन एक छोटा सा बिल्कुल दो तीन लाइन का ही एक जोक मेरे माइंड में आता है, अगर आपकी अनुमति हो तो बोल दूं। <laughs> ठीक है, चलो शेयर करता हूँ। शेयरिंग is caring man. तो पीपल जस्ट लिसन, अच्छी चीज़ बताता हूँ। एक कॉमेडी हुई थी मेरे साथ। मैं जहाँ पे पढ़ाता हूँ वहाँ पे बहुत सारे पेरेंट्स आते हैं एक्चुअली। तो दिल्ली से हमारे सिटी में शेयर जो माइग्रेट हुए एक फैमिली है, मिसेस शीला है, तो वो अपने बच्चे का कुछ चेक देने आई थी। तो मैं चेक देखता हूँ तो उसमें क्या लिखा था कि मिसेस शीला जीत। <laughs> सरनेम नहीं लिखा था, मिसेस शीला जीत लिखा था। मैंने कहा अरे बाप रे, माधुरी दीक्षित तो पूरे देश के लिए वायग्रा बन गई। और दिखने में बिल्कुल वो एकदम बोलते हैं ना कि वाह वाह क्या चीज़, क्या कट पीस, बिल्कुल कट पीस थी, बिल्कुल दिखने में एकदम कामुक लगती थी। तो मैंने यही सोचा यार कि इनका नाम शीलाजीत है क्या? मैंने पूछा मैडम आपका नाम क्या है, आपका नाम शीलाजीत है पूरा नाम? बोले नहीं, मेरा नाम शीला है, मेरे हस्बैंड का नाम जीत है, दोनों मिलके शीलाजीत हो गए। अगर आपका भी नाम शीला है, आपकी पहचान वाली का, उसकी शादी कभी जीत से मत कराना। <laughs> ये तो एक जोक था, लेकिन ऑन अ सीरियस नोट मैं सीरियस बातें बताऊंगा आपको। बिल्कुल जटिल विषय है ये, कैसे आप टेस्ट करेंगे, क्या करेंगे, लेकिन मैं बताऊंगा आपको बिल्कुल Saral Bhasha में, क्योंकि जो चैनल आप देख रहे हैं इसका नाम ही Saral Bhasha है। हाय, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अतुल। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक करिएगा और साथ में फ्रेंड्स से शेयर करिएगा, उन्हें भी थोड़ा फ़ायदा हो जाए। और हाँ, बेल आइकन को अगर हिट नहीं किया हो तो ज़रूर ज़रूर हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे नए वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, शिलाजीत का टेस्ट लगाना है तो सबसे पहले शिलाजीत को तोड़ लो। एक थोड़ा पत्थर जैसा दिखता है वो, कमज़ोर पत्थर, जैसे पान में कत्था लगाते हैं ना, कत्थे का स्टोन होता है, थोड़ा वैसा, कहीं कहीं पे उस पर डार्क कलर रहता है, डार्क ब्राउन कलर का होना चाहिए शुद्ध शिलाजीत जो होता है। उसको थोड़ा तोड़ लीजिए और पानी ले लो और पानी में डाल दो उसको। और थोड़ी देर रख के उसको मिलाओगे ना आप, तो पानी का कलर जैसा बियर का कलर होता है ना, ऐसे कलर में चेंज हो जाना चाहिए अगर वो शुद्ध शिलाजीत है तो। पहला टेस्ट मालूम पड़ गया है, पानी में डालना है, हिलाना है और कर देना है। ऐसा आप है ना कहीं से खरीदे हो लोकल स्टोर से, पानी ले जाओ साथ में एक गिलास, या उससे पानी मांग लो कि भैया पानी में मिला के बता तू, अगर घुल गया तो शुद्ध है और नहीं घुला तो शुद्ध नहीं है। पहला टेस्ट। दूध में भी अपन इसको डाल सकते हैं, दूध में भी घुल जाएगा अगर शुद्ध शिलाजीत होगा तो।
और समझो कि थोड़ी अशुद्धि है, अगर आप सोच रहे हैं कि चलो यार ये दुकानदार हमारे भैया हैं और इनसे हम बहुत सालों से ले रहे हैं, बड़ा इफेक्ट भी रहता है शिलाजीत का, हम तो बढ़िया इन आउट भी कर रहे हैं और हमारा कल्याणम कार्यक्रम और सेक्स लाइफ बढ़िया चल रही है इसको लेकर, तो सर आप बता, मेरे को बोलेंगे सर आप बता रहे हो मैं संबंध विच्छेद नहीं करूंगा मैं इस आदमी से, ये तो और भी मेरे को सेक्स टॉयज़ भी ला के देने वाला है और सेक्स के लिए अलग अलग चीज़ें लाने वाला है, ये मेरे भाई हैं। होंगे भाई, उनसे कहना भैया ठीक है चलो पानी को गर्म कर लो, फिर गर्म करके मिलाना, तब तो सॉल्यूबल होना ही चाहिए। ये सेकेंड टेस्ट है। तीसरा टेस्ट में थोड़ा महंगा पड़ेगा और अगर आप गुजरात में रहते हैं, बिहार में रहते हैं जहाँ पे शराब बंदी है तो थोड़ा थोड़ा महंगा पड़ सकता है। थोड़ी शराब ले लेनी, विस्की हो, वोडका हो, कुछ भी हो, बियर, और उसके अंदर जब आप शिलाजीत डालोगे ना अंदर, सुन लो ध्यान से, उसमें अगर वो घुल गया तो नकली शिलाजीत है। मतलब कि शराब के अंदर नहीं घुलना चाहिए, पानी के अंदर घुल जाना चाहिए। ये एक टेस्ट है। एक और टेस्ट बताता हूँ मैं। शिलाजीत को जो वो संडसी होती है ना, जिससे हम उतारते हैं, संडासी संडसी बोलते हैं, उसमें पकड़ लेना एक पीस को और आग में, स्टोव पे या जो आपका गैस है जहाँ आग जल रही है वहाँ पर उसको जलाने की ट्राई करना और देखना कि जब वो जलेगा तो पिघल जाना चाहिए और उसमें धुआं निकल गया मतलब वो नकली है। मतलब वो जैसे आप चॉकलेट होता है, इसको आप जलाओगे तो चॉकलेट में से धुआं थोड़ी निकलेगा। आज इक्लेयर्स की चॉकलेट ले लो या कोई कैडबरी की ले लो, उसको पकड़ो और उसको आप जलाओ आग में तो क्या होगा, वो पिघलने लगेगा, है कि नहीं? वो कोई धुआं बन के नहीं उड़ने वाला है। ऐसे ही शिलाजीत जो है पिघल जाना चाहिए, ये धुआं बन के नहीं उड़ना चाहिए। अगर धुआं बन के उड़ रहा है मतलब ये गलत शिलाजीत है, अगर पिघल जा रहा है मतलब सही शिलाजीत है। ओके, तो बस इन पॉइंट्स का आपको ध्यान रखना है, सही शिलाजीत का यूज़ करना है। ऑल्टरनेट डेज कर लो, एक दिन शिलाजीत एक दिन अश्वगंधा कर लो, ऐसा कर लो। रोज़ थोड़ा सा, जितना एक छोटा सा दाना होता है ना, छोटा दाना, बहुत छोटा दाना, मतलब बहुत कम लेना है, एक चुटकी भर से भी कम, उसको आपको लेके पानी में मिला के ले लो, दूध में मिला के ले लो, डायरेक्ट ले लो। टेस्ट भी थोड़ा कड़वा टेस्ट होता है, बिटर टेस्ट, पर अच्छा लगता है। फिर देखो असर कैसे आप अपनी पत्नी को खुश कर पाएंगे, आपकी जो पार्टनर है, फीमेल पार्टनर, वो दुनिया में सबसे लकी हो जाएगी। इरेक्टाइल डिसफंक्शन या शीघ्र पतन जैसी प्रॉब्लम्स आपके पास आने से डरेगी, आपका ओवरऑल हेल्थ भी अच्छा रहेगा। साथ में एक्सरसाइज करोगे तो मसल बिल्डिंग में भी ये काम करता है। हर तरीके से आपके लिए अच्छा है, इसमें कोई साइड इफेक्ट भी बिल्कुल भी नहीं है, प्योर आयुर्वेदा है। ओके, और हमारे देश का इतना पुराना ज्ञान इसमें छुपा हुआ है, इसलिए आपको ज़रूर ज़रूर इसका प्रयोग करना चाहिए। और अगर आपके मन में कोई डाउट हो तो आप मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। I love to answer your questions.
लेकिन मेरे ख्याल से कोई डाउट होगा नहीं। मैंने सारे टेस्ट, चार टेस्ट आपको बता दिए हैं किस तरीके से कि आप उसको पानी में, दूध में मिलाओगे ना तो वो उसमें घुल जाना चाहिए। शराब में मिलाओगे नहीं घुलेगा, अगर आग में उसको तपाओगे, जलाओगे तो वो पिघल जाएगा, वो गैस बन के नहीं उड़ेगा। गैस बन के उड़ रहा है मतलब वो गलत चीज़ है, ठीक है। जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने दी अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसे इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।